Hello everybody, welcome to Study Rumble. I am Tushar and देखिए आज आपका ये जो करंट अफेयर का सेशन इतना लेट इसलिए आ रहा है because in the morning I have to go somewhere very urgently. तो उस वजह से क्या हुआ कि आपका जो सेशन रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया था एंड जैसे ही अब मैं घर पर आया हूँ रात में तो मैं तुरंत आपका सेशन रिकॉर्ड करने बैठ गया। और देखिए हो सकता है आपको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आए पीछे से, हो सकता है व्हीकल की कोई हॉर्न वगैरह की नॉइस आ जाए या फिर लाइक कुत्ते भौंकने की आवाज़ आ जाए, क्योंकि देखिए रात का वक्त है तो थोड़ा डिस्टर्बेंस आना लाजमी है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं बिना ज़्यादा बातों के करंट अफेयर्स को डिस्कस करना फोर्टीन एंड फिफ्टीन जून। एंड बाकी देखिए अगर आपको इस सेशन का PDF डाउनलोड करना आप चाहते हैं कि भाई आप PDF डाउनलोड करके उसको पढ़ें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं telegram channel, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और देखिए हर एक करंट अफेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज का, तो आप इसे पेन डाउन करिएगा अपनी नोटबुक के अंदर, ठीक है। सो ऑलराइट शुरू करते हैं इस सेशन को विदाउट एनी डिले। सो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, Who has won the French Open 2021 men singles tennis title? आपको बता जो फ्रेंच ओपन है आपका one of the four grand slam है जो कि आपके साल के अंदर होते हैं। लाइक आपका एक विंबलडन होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, यूएस ओपन होता है और एक फ्रेंच ओपन होता है, ठीक है। तो फ्रेंच ओपन आपका one of the grand slam है। तो आपसे ही पूछा कि 2021 का ये जो आपका फ्रेंच ओपन है इसका मेंस का सिंगल टाइटल किसने जीता? तो देखिए यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन सी नोवाक जोकोविक, यानी नोवाक जोकोविक ने जीता आपका 2021 का फ्रेंच ओपन का मेन सिंगल टाइटल। इसके अलावा देखिए जो नोवाक जोकोविक है इन्होंने इस साल का आपका जो 2021 का ऑस्ट्रेलियन ओपन है ये भी जीता, ये आपका साल का शुरुआत में होता है। इसके अलावा 2020 का भी इन्होंने ही जीता, ठीक है। 2020 का भी किसने जीता? नोवाक जोकोविक ने जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन। इसके अलावा देखिए फ्रेंच ओपन 2021 का वुमेन सिंगल टाइटल किसने जीता? ये जीता आपका बारबोरा क्रेजसीकोवा ने, तो ठीक है, बारबोरा क्रेजसीकोवा ने जीता आपका वुमेन सिंगल का टाइटल। आप इसे ध्यान रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में पूछा जाने के हाई चांसेस है बारबोरा क्रेजसीकोवा के, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which country is going to host the 2032 Olympic game, यानी 2032 के ओलंपिक गेम में से कौन सा देश होस्ट करेगा, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, यानी कौन सा देश मेजबानी करेगा। सो वेल देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया, यानी ऑस्ट्रेलिया आपका होस्ट करेगा 2032 के ओलंपिक गेम्स। और देखिए हो सकता है आपको मेरी स्पीड थोड़ी सी तेज लगी आज, क्योंकि देखिए ऑब्वियसली मैं भी देखिए थका हुआ हूँ, मुझे आपको फटाफट सारे करंट अफेयर्स कवर कराएं, ठीक है। मैं नहीं चाहता कि भाई आपका ये डिले हो जाए ज़्यादा, दो दिन के आपको पता है हम कवर करते हैं तो वो दो दिन का ही बना रहना चाहिए, ठीक है। सो एनीवेज ऑस्ट्रेलिया आपका होस्ट करेगा 2032 के ओलंपिक गेम्स। इसके अलावा देखिए मैं आपको कुछ वेन्यूज बताता हूँ। 2021 का बताइए जापान होस्ट करा है टोक्यो शहर के अंदर। 2024 का आपका होस्ट करेगा फ्रांस पेरिस शहर के अंदर। 2028 का आपका होस्ट करेगा यूएसए लॉस एंजलिस के अंदर। इसके अलावा 2032 का आपका होस्ट करेगा ऑस्ट्रेलिया इन ब्रिस्बेन, ठीक है। तो आपको सारे वेन्यूज याद रखने हैं, एटलीस्ट ये चार वेन्यूज आपको पता ही होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सवाल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who has been appointed as the CEO of the Ferrari. आपको पता होगा फरारी की आपकी एक स्पोर्ट्स कार बनाने वाली कंपनी, इनकी कार्स काफी महंगी होती हैं, लग्जरी कार्स भी होती हैं। तो आपसे ही पूछे कि जो फरारी कंपनी है जो कि एक कार कंपनी है, इसके सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा option A Benedetto Vigna. So Benedetto Vigna, काफी लोग उसको विजना बोलते हैं, एक ही बात है, बेनेडेटो विग्ना बोले या फिर विजना बोले, इनको भी अभी आपका अपॉइंट किया गया है as the CEO of the Ferrari, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो वेल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently which Indian origin journalist has won the Pulitzer Prize of the year 2021, यानी आपका जो 2021 का पुलित्जर प्राइज है इसे किस भारतीय मूल के जर्नलिस्ट ने जीता है, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ। देखिए आपका जो पुलित्जर प्राइज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्राइज है, एक प्रेस्टिजियस प्राइज है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एक इंडियन ओरिजिन के जर्नलिस्ट ने जीता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन सी मेघा राजगोपालन, यानी मेघा राजगोपालन, देखिए ये है आपकी मेघा राजगोपालन, इन्होंने आपका जीता है 2021 का पुलित्जर प्राइज, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक और बंदा है जो कि इंडियन ओरिजिन का, जिसका नाम है नील बेदी, ठीक है। तो नील बेदी ने आपका जीता है पुलित्जर प्राइज 2021 का इन लोकल रिपोर्टिंग कैटेगरी, आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक बात कहूँगा कि देखिए आज आपका कोई क्वेश्चन फॉर यू तो है नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली काफी लेट हो गया तो मैंने लगाया नहीं क्वेश्चन फॉर यू। तो आप क्या करेंगे, इन बिटवीन द वीडियो में आपसे जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ उनको आप आंसर करेंगे इन द कमेंट सेक्शन। पहला क्वेश्चन है आपका कि आपको इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी आईओसी का हेडक्वार्टर बताना कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के, ठीक है। इसके अलावा देखिए 2021 का तो पुलित्जर हो गया ये, आपको बताना 2020 का पुलित्जर प्राइज किसने जीता था, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और इन दो क्वेश्चंस को आप आंसर करिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Which country's navy is working on to build first fully stealth warship, यानी इनमें से किस देश की नौसेना आपका फुली स्टेल्थ वॉरशिप बनाने में, यानी फुली स्टेल्थ युद्धपोत बनाने में लगी हुई है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन डी रशिया, यानी रशिया लगा हुआ है फुली स्टेल्थ वॉरशिप बनाने में। देखिए फुली स्टेल्थ वॉरशिप का मतलब क्या है, ये एक ऐसा वॉरशिप होगा जो इजीली रेडार वगैरह डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे, यानी ये रेडार वगैरह फिर ऐसे दुश्मन के इक्विपमेंट जो कि डिटेक्ट करते होंगे वॉरशिप वगैरह को, उनके थ्रू ये डिटेक्ट नहीं हो पाएगा, ठीक है। यानी चुपचाप क्या करेगा, दुश्मन की टेरिटरी में जाएगा, हमला करके वापस आ जाएगा, ठीक है। और देखिए बनने के बाद कुछ ऐसा सही दिखेगा आपको ये वॉरशिप, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, according to the Global Wind Energy Council how much wind power capacity will be installed in India over the period of 2021 to 25, यानी 2021 से 25 के बीच में ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के अनुसार भारत में कितनी पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित की जाएगी, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। सवाल देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन बी 20 गीगावाट, यानी ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा भारत के अंदर इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस से लेकर पच्चीस के बीच बीस गीगावाट की विंड एनर्जी कैपेसिटी इंस्टॉल हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which state government has launch the Pran Vayu Devta pension scheme, यानी इनमें से किस राज्य सरकार ने आपका प्राणवायु देवता पेंशन स्कीम को लॉन्च किया। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन ए हरियाणा, यानी हरियाणा की राज्य सरकार ने आपका लॉन्च किया है प्राणवायु देवता पेंशन स्कीम को। और देखिए कोई बच्चा अगर हरियाणा के किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्कीम, ठीक है, ध्यान रखिएगा वो। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Which bank has launched the Kavach personal loan for those who are affected by COVID-19, यानी इनमें से किस BANK ने आपका एक कवच पर्सनल लोन नाम का कह सकते हैं एक लोन फैसिलिटी शुरू करी है ऐसे लोगों के लिए जो कि कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड है, यानी बेसिकली कोविड नाइन्टीन से आप कह सकते हैं पीड़ित हैं, प्रभावित हैं। सो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C State Bank of India, यानी स्टेट BANK ऑफ इंडिया ने आपका अभी अभी लॉन्च किया है कवच पर्सनल लोन। और बेसिकली ये क्या है, आपका एक कोलेटरल फ्री लोन है जिसमें अप टू फाइव लैक्स तक जो आपके ऐसे लोग हैं जो कि कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड है उस लोन को ले सकते हैं। और देखिए कोलेटरल फ्री का मतलब क्या होता है, यानी ये लोन आपको बिना कुछ भी गिरवी रख के मिल जाएगा, ठीक है। बेसिकली कुछ बेसिक इंक्वायरी होगी, लाइक आपको कुछ पास्ट रिकॉर्ड देखेंगे और उसके बेसिस पे आपको पाँच लाख तक का लोन मिल जाएगा, ठीक है। बाकी जो आपके मेडिकल वगैरह के एक्सपेंस एक्सपेंसेस आए होंगे अगर कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट में, तो वो भी काफ़ी हद तक रीइम्बर्स हो जाएंगे इस लोन स्कीम के अंदर, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in which country the eighth international nitrogen initiative conference held, यानी इनमें से किस देश के अंदर आपका eighth international nitrogen initiative conference हुआ, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन बी जर्मनी, यानी जर्मनी के अंदर हुआ आपका eighth international nitrogen initiative conference. आप ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which bank gets the title of best bank in the world by Forbes, यानी फोर्ब्स के द्वारा विश्व का सबसे सर्वश्रेष्ठ BANK कौन सा है, यानी बेस्ट BANK कौन सा है वर्ल्ड के, आपसे पूछ रहा है। सो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन सी डीबीएस BANK, यानी डीबीएस BANK को अभी भी टाइटल मिला है best bank in the world by Forbes, आप ध्यान रखेंगे। चलिए बाकी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently who release the AISHE report 2019-2020, यानी 2019 से 2020 की आपकी जो AISHE report यानी all India secondary higher education report, ये बेसिकली आपकी जो सेकेंडरी हायर एजुकेशन होती है उसके रिगार्डिंग रिपोर्ट होती है पूरी। तो आपसे यही पूछे कि जो आपकी AISHE यानी आईशी रिपोर्ट है इसको किसने अभी अभी रिलीज किया। तो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन डी रमेश पोखरियाल, यानी हमारे यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने आपका लॉन्च किया या फिर आप कह सकते हैं रिलीज किया इस रिपोर्ट को, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक सेकंड सर मैं हल्का सा एक सांस ले लूँ। हाँ तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been elected as the new president of International Swimming Federation, यानी आपका इंटरनेशनल स्विमिंग फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में किसे इलेक्ट किया है, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस। तो देखिए इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन ए हुसैन अल मुसल्लम। तो हुसैन अल मुसल्लम को आपका अभी अभी आप कह सकते हैं इलेक्ट किया गया as the president of International Swimming Federation, ठीक है, आप ध्यान रखिएगा। तो गाइस ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs जिनको हमने बहुत ही क्विकली कवर किया है। और देखिए अब से हम यही करेंगे कि Current Affairs को अल्टरनेट डेज में दो दो दिन के एक साथ कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब आगे चलते हैं और देखते हैं लास्ट सेशन का क्वेश्चन फॉर यू क्या आप लोगों के लिए। सो देखिए लास्ट सेशन का क्वेश्चन फॉर यू था आपका, which country is known as the land of thousand lakes, यानी इनमें से किस देश को आपका लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन आपका सीडीएस के एग्जाम में आ गया था। और देखिए आपने एक बात हमेशा नोट करी होगी जो आपके UPSC के एग्जाम, चाहे वो एनडी हो, सीडीएस हो, ईपीएफ हो या फिर कोई और एग्जाम जो UPSC कराता है, वहाँ पर आपसे थोड़ा सा अच्छे लेवल के क्वेश्चन ही पूछता है। लाइक ज्योग्राफी में ऐसे नहीं पूछेगा कि बताओ भाई पैसिफिक ओशन का डीपेस्ट पॉइंट क्या है। वैसे तो देखिए काफ़ी लोग उसको मेरियाना ट्रेंच बोलते हैं, हालांकि मेरियाना ट्रेंच अपने आप में खाई टाइप है, ठीक है, वो कोई डीपेस्ट पॉइंट नहीं है। मेरियाना ट्रेंच के अंदर डीप चैलेंजर नाम का एक पॉइंट है जो कि डीपेस्ट पॉइंट है पैसिफिक ओशन का। तो इस तरीके से डीप में क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछेगा UPSC के अंदर। तो देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन का फिलहाल देखिए आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन का आपका आंसर होगा ऑप्शन बी फिनलैंड, यानी फिनलैंड को कहते हैं हम लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स। और देखिए इसकी वजह आपको यहाँ पे चलिए पता क्यों है, इसकी वजह यह है क्योंकि फिनलैंड के अंदर बहुत सारे छोटे मोटे मतलब छोटे बड़े आपको थाउजेंड्स ऑफ लेक्स मिल जाएंगे, ठीक है, तो इसलिए इसको कहते हैं लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स। अच्छा देखिए आज कोई क्वेश्चन फॉर यू तो है नहीं, तो बाकी जो है ना इन बिटवीन वीडियो जो आपसे क्वेश्चन पूछ उनको आप आंसर करिए कमेंट सेक्शन के अंदर। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक आप इस तरह से पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए। Bye bye, take and keep preparing for exam.